थाइलेंग का हिमाफन जंगल आज के आधुनिक यूग में भी रहस्मई बना हुआ है इसके पीछे एक बेहद ही चौकाने वाली वजह है इस जंगल में एक ऐसा पेड़ है जिस पर लड़कियां लटकी हुई होती है इतना ही नहीं पेड़ पर लटकी लटकियों के बाल पेड़ की डालियों से बदे हुए होते है यदि जंगल में कोई नया व्यक्ति चला जाए तो वह डरके मारे पसीने से तर हो जाता है क्योंकि ये दिश्च देखने में जितना ड्रावना है असलियत में उतना ही रहस्मई है दरासल हिमाफन के जंगलों में पेड़ से लटकिये लटकियां एक बिचितर प्रकार की चीज है इसके बारे में आज तक कोई खास जानकारी हासिन नहीं हुई है कि ये फल है ये सब्जी हूब हूब लड़की जैसी दिखने वाली ये चीज नैर्फिन नांके पेड़ पर उपती है जिनका रंग हरा होता है इस रहस्मई पेड़ के बारे में थाईलैंड में कुछ मानिताएं हैं जिनके मुताबिक हिमाफन के जंगलों में इन विचित्र पेड़ों को कोई और नहीं बलकि खुद भगवान बुद्ध ने लगाया था मानिताओं को लेकर इस्थानिय लोगों का कहना है कि जब लोग भगवान बुद्ध द्वारा बनाई गई रहा पर चलना छोड़ देंगे उसी समय इस प्रजाती के पेड़ खत्म होने शुरू हो जाएंगे नेरिफन पेड़ पर उगने वाली ये मिचित लड़की जैसी चीज केवल साथ दिनों तक ही रहती है इन लड़कीयों को यहां के लोग या तो तोड़ लेते हैं या फिर ये खुदी तूटकर गिर जाती है इतना ही नहीं इस्थानी लोगों का कहना है कि पेड़ों पर उगने वाली इन लड़कीयों में जादू शक्ती भी मौजूद होती है कुछ लोगों का तो मानना ये है कि इन लड़कीयों में आत्माई निवास करती है जो नाजला गाना भी दानती है